Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। चार बज गए हैं और आपको अच्छे से मालूम है कि चार बजे से कौन सी क्लास होती है, तो Static G.K की। तो सभी लोग जल्दी से प्रेजेंट हो जाएं। Static G.K का क्लास जो है बस स्टार्ट होने वाला है एक से दो मिनट के अंदर में। और आज हम लोग इस क्लास में 451 से लेकर 500 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, जो भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए हैं। Static G.K में बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो रिपीट होता है, इसीलिए सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद कर जाइए। आप लोग रिवाइज करते रहिए हर तीन चार दिन के बाद, बहुत अच्छा रहेगा तभी। तो good afternoon to all of you, जितने भी लोग प्रेजेंट हैं सबको गुड आफ्टरनून। यस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? Bidesiya is a folk dance originally associated with which state? Bidesiya एक लोक नृत्य है जो मूल रूप से किस राज्य से जुड़ा है? फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बिदेसिया किस राज्य से जो है जुड़ा है? राइट आंसर यहाँ क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन होगा, बिहार से जुड़ा है। ओके, बिहार का ये फेमस फोक डांस है। बिहार के कुछ और भी इंपॉर्टेंट डांस है फोक, जैसे कि आपका जटा जतीन जो है ये बिहार का ही है, ठीक है। पनवरिया, यस, पनवरिया डांस भी जो है ये कहाँ से है? बिहार का ही है। ओके, और बिहार के कौन है गवर्नर? फागू चौहान। सीएम कौन है? नीतीश कुमार। लोकसभा सीट कितना है बिहार का? 40 एंड राज्यसभा सीट कितना है? 16। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Indian Council of Agricultural Research is located in which city? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद किस शहर में स्थित है? यहां पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, न्यू दिल्ली में ये है। Indian Council of Agricultural Research कहां पे है located? New Delhi. Next, National Aerospace Laboratories is headquartered at? Aerospace Laboratories का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो देखिए ये जो है इस्टेब्लिश्ड हुआ था कब? नेशनल एरोस्पेस लैबोरेटरीज ये जो है आपका दिल्ली में जो है इस्टेब्लिश्ड हुआ था 1959 में। ओके, और उसके एक ही साल के बाद यानी कि 1960 में जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे शिफ्ट कर दिया गया? तो बैंगलोर में शिफ्ट कर दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट होगा। Okay, next, Obra thermal power station is located in which state? Obra thermal power station किस राज्य में स्थित है? ये कहाँ का है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है Obra thermal power station. Next, Kakatiya thermal power station is located in which state? जितने भी इंपॉर्टेंट थर्मल पावर स्टेशन हैं ये सब आप लोग याद कर लें अच्छे से, क्वेश्चन आता है प्रीवियस ईयर में। काकतिया जो है ये कहाँ का थर्मल पावर स्टेशन है? राइट आंसर क्या होगा? तो तेलंगाना यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ठीक है, अच्छा एक बात बताइए, तेलंगाना का कब है फॉर्मेशन डे? तेलंगाना दिवस कब होता है? तो 2 जून 2014 को होता है। ठीक है, यहाँ का लोकसभा सीट 17, राज्यसभा seat 7। Next, Singalila national park is located in which state? अब ये नेशनल पार्क कहाँ है, किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? वेस्ट बंगाल। ओके, वेस्ट बंगाल में ये स्थित है Singalila. Next, Nokrek national park is located in which state? Right answer क्या होगा? मेघालय यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ठीक है, नोकरेक कहाँ का है नेशनल पार्क? तो मेघालय का। मेघालय का कैपिटल क्या है? शिलोंग। गवर्नर कौन है? सत्यपाल मलिक। चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा जो है यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। Next question, in which of the following state is Saddle Peak national park located? ये कहाँ है? तो अंडमान एंड निकोबार में है। Next, Kolkata is located in bank of which river? किस नदी के किनारे स्थित है कोलकाता? राइट आंसर क्या होगा? हुगली नदी के किनारे। Next, Veer Savarkar international airport is located in which of the following city? Veer Savarkar अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? Right answer Port Blair. Okay, option number 5। Next, international court of justice is headquarter at? International court of justice का हेडक्वार्टर कहाँ है? राइट आंसर क्या होगा? Option number 4, the Hague, Netherland यहां पर करेक्ट होगा। Next, flamingo festival is celebrated on which of the following states?
फ्लेमिंगो त्यौहार निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आंध्र प्रदेश में ये मनाया जाता है। ठीक है, next, who gave the general equilibrium theory? तो जनरल इक्विलिब्रियम थ्योरी को जो है किसने दिया था? राइट आंसर क्या होगा? लियोन वॉलरस जो है यहाँ करेक्ट आंसर है, इन्होंने दिया था। Next, Ramon Magsaysay award are given in honour of former president of which country? Ramon Magsaysay पुरस्कार किसके, कौन से पूर्व राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के सम्मान में दिया जाता है, किस देश के? तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर होगा फिलीपींस। ठीक है, फिलीपींस। और देख फर्स्ट टाइम कब दिया गया था रेमन मैग्सेसे अवार्ड, तो किस साल में? तो 1958 में दिया गया था। पहली बार यह अवार्ड दिया गया था कब? 1958 में। और किसको दिया गया था? तो विनोबा भावे को दिया गया था। और 2019 में किसको मिला है अभी हाल में? तो रवीश कुमार को मिला है, जर्नलिस्ट हैं। Next, which stock exchange has the nick name big board? Right answer यहां पर क्या होगा? Which stock exchange has the nick name big board? किस स्टॉक एक्सचेंज का उपनाम बिग बोर्ड है? तो देखिए न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज जो है यहाँ राइट आंसर होगा, option number A. Next, which of the following awards is also known as alternative Nobel prize? Alternative Nobel prize के नाम से कौन सा अवार्ड जाना जाता है? Very very important question. निम्नलिखित में से किस पुरस्कार को वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है? Right answer option number C, right livelihood award जो है ये होगा राइट आंसर। ठीक है, ये कब स्टैब्लिश्ड हुआ था? तो 1980 में हुआ था। राइट लाइवलीहुड अवार्ड ये अल्टरनेटिव नोबेल प्राइज के नाम से भी जाना जाता है। Next, national game of Japan is, Japan का राष्ट्रीय खेल। भारत का नेशनल गेम कौन है? हॉकी। जापान का नेशनल गेम क्या हो जाएगा? यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा जूडो। ठीक है, जूडो, सुमो। ठीक है, sumo is Japan most famous and national sports है वहां का। Next, Tobin tax is related to, Tobin tax किससे संबंधित है?
Tobin tax किससे संबंधित है? तो राइट आंसर क्या होगा? करेंसी से संबंधित है। करेंसी यहां पर करेक्ट है हुआ आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, केयर का हेडक्वार्टर बताना है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Credit analysis and research limited. Okay, credit analysis and research limited जो है इसका फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? क्या होगा इसका राइट आंसर? मुंबई यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी मुंबई में है। Next, hornbill festival. Hornbill festival जो है ये कब होता है? सॉरी, कब होता नहीं, ये किस राज्य का है यहाँ पर? Hornbill festival held annually in which state? यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? नागालैंड यहाँ पर करेक्ट आंसर है। हालांकि एक से दस दिसंबर के बीच में, दिसंबर में होता है वहां पे नागालैंड में, एक से दस दिसंबर के बीच में होता है। हॉर्नबिल नागालैंड का है। नेक्स्ट, कारगिल विजय दिवस किस दिन को होता है? Which day is observed as the Kargil Vijay Diwas? Kargil memorial day के नाम से ये जाना जाता है। कौन सा डे है? राइट आंसर क्या होगा? ट्वेंटी सिक्स। यहां पे क्या होगा? ट्वेंटी सिक्स जुलाई जो है आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स जुलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पे क्या होगा आपका? सिम्हा नृत्य, ये यहां पर स्पेलिंग यहाँ गलत लिखा हुआ है। ठीक है, यहां पर क्या है? सिम्हा नृत्य is the dance form of which state? तो ये किस स्टेट का है? तो कर्नाटक का है। ठीक है, कर्नाटक का है ये डांस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, Mouling national park is located in which state? Mouling national park. मुझे तो लगता है कि मैं अपने इस चैनल पे करीबन eight ninety percent national park, dam, lakes, folk dance ये सब करवा रखे होंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? मौलिंग कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश का है। Next, the end of India के राइटर कौन है? Who is the writer of the end of India? Right answer क्या होगा? खुशवंत सिंह यहाँ करेक्ट आंसर है। ठीक है, Khushwant Singh. Next, Duleep trophy is related to which sports?
राइट आंसर क्रिकेट यहाँ पे होगा, क्रिकेट से संबंधित है। Next, when did Sri Lanka got its independence day? Sri Lanka को अपना स्वतंत्रता कब मिला? यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? फोर्थ फरवरी 1948 यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। Next, who which among the following which among the given stadium is also known as Vivekananda Yuva Bharati Krirangan? चलिए तो यहाँ पर बताइए कौन सा स्टेडियम है जिसको इस नाम से भी जाना जाता है? विवेकानंद युवा भारती क्रीड़ांगन। 477, 477 का देखते हैं आंसर क्या होगा। 477 का 2 आ रहा है, वेरी गुड, सबका सही है, धुरीन, रोहित, चलिए सही आ रहा है आंसर। साल्ट लेक स्टेडियम यहाँ पे करेक्ट है, okay, Salt Lake stadium. Gas engine was invented by, gas engine was invented by, gas engine का आविष्कार किया था किसने? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? चलिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ करेक्ट है, ठीक है, डैमलर जो है यहाँ पर राइट आंसर है। Next, who invented the world wide web? World wide web को जो है किसने इन्वेंट किया था? Who invented the world wide web? Right answer Tim Berners Lee यहाँ पर करेक्ट आंसर है। Next question, the Harela festival is celebrated in which of these state? तो ये फेस्टिवल जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है? हरेला महोत्सव। करेक्ट आंसर यहां पर क्या होगा? उत्तराखंड यहां पे करेक्ट आंसर है, ठीक है, option number B. Next, Losar festival, Losar महोत्सव ये कहाँ का है? चलिए इसका आंसर क्या होने वाला है यहां पर करेक्ट? लद्दाख यहां पे होगा करेक्ट आंसर, ठीक है, Ladakh is the right answer. 481 का सी होगा Ladakh. Panthi is a famous folk dance of which Indian state?
पंथी किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? चलिए यहाँ पे राइट आंसर होगा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का ये फेमस लोक नृत्य है। Next, a passage to India इस बुक के author, who wrote the book a passage to India? Right answer क्या होगा? ई एम फॉस्टर जो है यहाँ पे राइट आंसर है, ए पैसेज टू इंडिया। और ये बुक कब पब्लिश किया था इन्होंने? 1924 में। ओके, 1924 यहाँ पे होता अगर ईयर पूछ लेता तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the state flower of Manipur? Manipur का स्टेट फ्लावर यहाँ पर पूछा गया है। राइट आंसर क्या होगा? मणिपुर का स्टेट फ्लावर कौन सा है? कोई बताएगा? 484 का आंसर देखते हैं यहाँ पर कितने लोगों का करेक्ट आ रहा है। तब तक आप आंसर दीजिए। मणिपुर के बारे में कुछ कुछ बताते हैं आपको। ये इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? 21 जनवरी 1972 में हुआ था मणिपुर का फॉर्मेशन। ओके, यहाँ पर अगर हम राज्यसभा की बात करें तो एक सीट है, लोकसभा की बात करें तो दो सीट है। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो नजमा हेपतुल्ला है। और चीफ मिनिस्टर कौन है? तो एन बीरेन सिंह है। और यहाँ पर पूछ लिया गया है आपसे नेशनल सॉरी स्टेट फ्लावर के बारे में मणिपुर का, तो वो कौन है? सिरुई लिली जो है यहाँ करेक्ट आंसर होगा। Shirui lily is the right answer. ये है सिरुई लिली, ठीक है। Next question, when is the national Panchayati Raj day observed? चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? पंचायती राज डे ये कब होता है, किस दिन को? राइट आंसर होगा ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल, यहाँ करेक्ट आंसर है। Next, the term gambit is associated with which sports? Gambit शब्द किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर चेस यहाँ पे होगा correct answer. Next, Varun is a joint naval exercise of Indian Navy with the navies of which country? Varun किस देश की नौसेनाओं के साथ भारतीय नौसेना का संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है? राइट आंसर होगा यहां पर फ्रांस। फ्रांस यहां करेक्ट आंसर है। Next, which country is known as the land of thousand lakes? किस देश को हजारों झीलों की भूमि के रूप में भी जाना जाता है? राइट आंसर क्या होगा यहां पर? Which country is known as the land of thousand lakes?
यहां पर राइट आंसर होगा फिनलैंड। फिनलैंड को जाना जाता है लैंड ऑफ थाउजेंड लेक के नाम से। Next, Rollapadu wildlife sanctuary is in which state of India? तो ये कहां पे है? आंध्र प्रदेश। यहां पे राइट आंसर होगा। रोलापाडू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां है? आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट, नीरज चोपड़ा ये किस खेल से संबंधित हैं? Neeraj Chopra is belong which sports? ये हमेशा न्यूज में बने रहते हैं। नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? जैवलिन थ्रो यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, ये है नीरज चोपड़ा, ध्यान से देखिए इनको। ओके, दौड़ते हुए जाना है और ये जो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टिक, इसको दूर तक फेंकना है। ठीक है, उसी को कहते हैं javelin throw. Next, Suang is the dance form of which state? Suang किस राज्य का नृत्य है? राइट आंसर क्या होगा? हरियाणा। हरियाणा का ये नृत्य है। Next, eighth May is celebrated as of which day? चलिए यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? तब तक आप आंसर दीजिए। यहाँ पर जो रिमेनिंग ऑप्शंस है उसके बारे में देखते हैं। वर्ल्ड मलेरिया डे ये कब होता है? ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को। ठीक है। वर्ल्ड रेड क्रॉस डे ये कब होता है? एट्थ मई को, जो कि आंसर दिया हुआ है आपका world cross day. World red cross day जब होता है एट्थ मई को। इंटरनेशनल नर्स डे ये कब होता है? ट्वेल्थ मई को। और वर्ल्ड अस्थमा डे ये कब होता है? फिफ्थ मई को। ठीक है, फिफ्थ मई को। तो राइट आंसर क्या था? Option number C. Next, who is the first Indian to receive the Nobel prize? Nobel पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? राइट आंसर रविंद्रनाथ टैगोर जो है यहाँ करेक्ट हो जाएगा। और ये देखिए list of Nobel prize winner of India, जिन लोगों को मिला है नोबेल पुरस्कार, पहला मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में। सीवी रमन को कब मिला था? 1930 में। हरगोविंद खुराना को 1968 में। उसके बाद मदर टेरेसा 1979, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर 1983, अमर्त्य सेन 1998, वेंकटरमन रामकृष्णन ये उनको 2019 में, कैलाश सत्यार्थी 2014 में और अभिजीत बनर्जी जो है इनको 2019 में मिला था। Next, where is the Nal Sarovar bird sanctuary situated? Nal Sarovar पक्षी जो है ये कहाँ पे स्थित है?
Nal Sarovar bird sanctuary is situated in Gujarat, यहाँ करेक्ट आंसर होगा। Who has built the Vijay Stambh tower of victory in Chittorgarh? Chittorgarh में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था और उनका नाम है? ऑप्शन नंबर 2 राणा कुंभा यहाँ करेक्ट आंसर होगा। Next, which Indian state is the largest in terms of the total area covered? कुल क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? राइट आंसर क्या होगा? राजस्थान। ठीक है, राजस्थान जो है यहाँ पे सबसे बड़ा है। Next, which acid is released when an ant bites? चींटी देखने में कितनी छोटी होती है बट लेकिन वो जब काट लेती है, उफ, बहुत दर्द होता है ना, तो वो काटती है तो वो एक एसिड छोड़ती है। ठीक है, चींटी के काटने पर कौन सा अम्ल निकलता है? तो उसका नाम है फॉर्मिक एसिड। ठीक है, फॉर्मिक एसिड उसका नाम है जो रिलीज करती है चींटी। और कोई इसका फॉर्मूला बता सकता है फॉर्मिक एसिड का? सी एच टू ओ टू जो है इसका फॉर्मूला है फॉर्मिक एसिड का। Next, which metal is responsible for itai itai? Right answer क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 कैडमियम जो है यहाँ करेक्ट आंसर है। Next, who discovered the cholera causing germs? हैजा पैदा करने वाले रोगाणु की खोज किसने की? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर 1 फिलिपो पैसिनी ने जो है ये डिस्कवर्ड किया था। Next, what was the name of the court poet of king Harshvardhan? राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि का क्या नाम है? चलिए यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बाणभट्ट यहाँ पे करेक्ट आंसर है। कौन है दरबारी? बाणभट्ट यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए ये भी सेट आपका फिनिश हो गया है। आज के सेट में तो निश्चित ही तौर पे इजी क्वेश्चंस थे, ठीक है, बट 500 क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिया है। एक से लेकर 500 कंप्लीट 10 क्लास में जो है कंप्लीट हो चुके हैं आज, समझ गए। अब आपका 10 दिन और चलने वाला है ये सीरीज। 10 डेज के बाद ये पूरा 1000 क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपका 2 से 3 मैराथन टेस्ट में इसको फिर से वापस से आपको रिवाइज करवा देंगे। तो कम से कम आपके दिमाग में 1000 क्वेश्चन तो चला गया, है या नहीं? और सोचिए इसी तरीके से जब तक आपका एग्ज़ाम चलेगा तब तक Static G.K का क्लास चलेगा, समझ गए? उसी तरीके से अभी मान के चलिए 50 डेज आपके, अगर 50 डेज से लेकर 80 डेज के बाद ही आपके एग्जाम हो गए, अगर 50 डेज भी हमने 50 क्वेश्चंस के हिसाब से कर लिया तो 2500 क्वेश्चंस होते हैं, और अगर 80 डेज अगर 50 क्वेश्चंस के हिसाब से किया तो 4000 क्वेश्चन होते हैं, फिर कुछ बचेगा ही नहीं। समझ में आया? कुछ बचेगा ही नहीं Static G.K में। तो इसीलिए आप भी अपने साइड से सेल्फ स्टडी करते रहिए, सिर्फ मेरे पीडीएफ के पे आपको पूरा डिपेंड नहीं होना है, इतना मैं आपको बता, मैं, मैं बोल दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चंस जितने हैं वो तो इम्पोर्टेंट हैं ही, लेकिन जो मैं आपको एडिशनल जो पीडीएफ देने वाला हूँ आने वाले टाइम पे या चैनल पे ऑलरेडी है या, या आपको टेलीग्राम पे है, उसको भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चंस वहाँ से भी रहेंगे। समझ में आया? तो चलिए फिलहाल ये सेशन तो यहीं पर समाप्त होता है। हम लोग फिर मिलेंगे 9 बजे, जहां पर मॉडर्न हिस्ट्री का आपका होने वाला है 101 से आगे क्वेश्चन, ठीक है? तो फिर 9 बजे दंगल में मुलाकात होगी आपसे। तब तक आप लोग जाइए, अपना स्टडी कीजिए, जो करना है कीजिए, फिर आपसे मिलते हैं शाम में।